नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWSONE11 और मैं हूं आपके साथ निर्भय किशोर। देश में राजनीति गलियारे में कई बार उठापटक देखने को मिलती है और ख़ासकर वो उठापटक बिहार में है, क्योंकि बिहार में विधानसभा चुनाव करीब है। हालांकि चुनाव के साथ-साथ कई और मुद्दे भी हैं जो लोगों के बीच हैं, लेकिन इस बीच हम बात राजनीति को लेकर के करेंगे और इस राजनीति गलियारों में महागठबंधन इस बीच सबसे बड़ा मुद्दा बना हुआ है, क्योंकि महागठबंधन में रार दिख रही है। किसी भी पार्टी जो उनके सहयोगी पार्टियां, यानी कि महागठबंधन की जो सहयोगी पार्टी हैं, उसमें राजद की बात करें तो राजद का अपना एक अलग खेमा घूम रहा है, तो बाकी और पार्टियां एक तरफ। इस बीच पप्पू यादव भी सामने आ गए हैं। इन सब के बीच क्या स्थिति है, क्योंकि रार दिख रहा है। हमारे साथ अखिल राष्ट्रीय जनतंत्र पार्टी के अध्यक्ष हैं विवेक शर्मा, हम इनसे सीधे बात करेंगे। क्या लगता है आपको ये गठबंधन क्या दिख रहा है, क्या बताएगा आगे, रास्ता खोलेगा कुछ?
ये गठबंधन लठबंधन है, सब ये गठबंधन धक्का मुक्की वाला बंधन है। देखिए, ये जो जितने राज-, बिहार में राजनीतिक पार्टियां देख रहे हैं एनडीए और यूपीए में, ये सबको सत्ता का सिर्फ लोभ है। बिहार से किसी को मतलब नहीं है, बिहार के विकास से किसी को मतलब नहीं है, बिहार के युवाओं को रोजगार किस तरह मिले उससे मतलब नहीं है। इनको एक ही है, अपने परिवार को रोजगार किस तरह मिले, अपने परिवार को पद किस तरह मिले, उन्हें पैसा किस तरह मिले।
लेकिन, अ, रोजगार को लेकर के तो लोगों के बीच जाके अब मुद्दा भी वही बना रहे हैं।
किसके बारे में बोल रहे हैं?
मैं, अ, लालू परिवार की बात करूं जी, क्योंकि आप जिस तरीके से बता रहे हैं कि सब अगर परिवार की बात हो या जाति की बात हो, टिकट की बात दी गई है, लेकिन, अ, खास करके बेरोजगारी यात्रा पे लालू यादव के जो बड़े बे-, छोटे बेटे हैं तेजस्वी, वो घूम रहे हैं।
बेरोजगारी यात्रा पे दो दिन घूमे, पब्लिक का कैसा रिस्पांस मिला आप लोग को भी मालूम है। जिनके पिताजी माताजी पंद्रह साल बिहार में राज किए थे और वो पंद्रह साल में शिक्षा में, में उनका योगदान था चरवाहा विद्यालय, उद्योग में रो-, योगदान था अपहरण उद्योग, अपने आठवीं फेल। तो रोजगार ये बोलने से स-, देखिए, लेकिन ये मैं मानता हूँ कि बिहार का आज परिस्थिति, बिहार का जो जनता है वो जाग रही है। ये जो तीस साल से हम, मैं तो वही मांग कर रहा हूँ आप लोगों से, ह-, हर किसी से ही बोलता हूँ कि तीस साल से जो जाति की राजनीति, नफरत की राजनीति, नरसंहार की राजनीति, आपस में मतभेद की राजनीति जो जातियों में चला आ रहा था, वो अब पब्लिक यहाँ का समझ गया है। और सभी पार्टियों का देखिएगा दो हज़ार बीस में सफाया होगा। हम लोग बहुत ही अच्छे से पब्लिक में जहाँ भी जा रहे रिस्पॉन्स है, विकास और हिंदुत्व का दो ही मुद्दा बिहार में चलेगा और ये दोनों मुद्दा हम लेके चले हैं। पहला
अच्छा, अ, मुद्दे की बात करें, क्योंकि आप बोल रहे हैं कि बीस में आप आएंगे, अखिल राष्ट्रीय जनतंत्र पार्टी आएगी, लोगों के बीच में विकास के मुद्दे पर काम करेगी, क्या होगा उसका मुद्दा और जो उसका एक रास्ता आप लोगों ने बनाया है वो रास्ता बता, बताइए।
जरूर विकास और हिंदुत्व, मैं दोनों चीज़ें बोल रहा हूँ। देखिए, एक दूसरे का पड़ा हुआ है, एक दूसरे का जुड़ा हुआ है हिंदुत्व और विकास। क्योंकि देखिए आज आपको मालूम हुआ कि बिहार एक संवेदनशील स्टेट है, इसका दो देश से बॉर्डर जुड़ जुड़ता है, बांग्लादेश और नेपाल से। उसके कारण विगत तीस सालों में जो सेकुलर की सरकार थी, जो जाति की सरकार थी, नफरत फैलाने वाली, तीस सालों में जो हम पे विदेशियों का, विदेशी घुसपैठियों का, मुस्लिम घुसपैठियों का जो आक्रमण होते रहा, आज बिहार में लगभग तीन से चार करोड़ मुस्लिम घुसपैठी यहाँ पे आ गए। और उसके कारण क्या हुआ है, उसका अब जो दिखने में आ रहा है कि देख रहे हैं कि बिहार के युवाओं को पलायन हो रहा है। बिहार हर दिन यहाँ से लाखों युवाओं का पलायन हो रहा है, सिर्फ रोजगार के लिए, सिर्फ पाँच हज़ार दस हज़ार नौकरी के लिए, सिर्फ अच्छे शिक्षा के लिए, सिर्फ स्वास्थ्य व्यवस्था के लिए। तो हमारा पहला है कि बिहार में जितने भी प्रखंड हैं वहाँ पे छोटे-छोटे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री लगाएंगे, कहीं कृषि आधारित लगाएंगे, कहीं सॉफ्टवेयर आधारित लगाएंगे, कहीं पे मिनरल आधारित है। जहाँ जो एरिया है उस आधार पे हम लोग पहले से ही है कि हम लोग वहाँ पे औद्योगिक क्रांति लाएंगे, औद्योगिक एरिया डेवलप करेंगे। दूसरा हमारा जो है, जो युवाओं का, जो हमारा आज शिक्षा व्यवस्था खत्म हो गया। लालू यादव जी ने चरवाहा विद्यालय खोल के ख़त्म किए, इन्होंने अशिक्षित शिक्षक बहाल करके बिहार में शिक्षा को ध्वस्त करने का काम अगर कोई किया है पचहत्तर साल में, तो लालू यादव जी तो शिक्षित लाए थे, जो भी बहाली किए थे शिक्षा में उन्होंने शिक्षित लाए थे, कंपटीशन से लाए थे। लेकिन नीतीश कुमार जी ने शिक्षा का आज ऐसा स्तर गिर गया है कि आप देख रहे हैं कि शिक्षा, शिक्षक जो है बच्चे का एग्जाम का समय था वो आंदोलन कर रहे हैं। तो हमारा पहला है कि जो गांव लेवल पे, जो पंचायत लेवल पे एक अच्छा सीबीएसई स्कूल, मॉडल स्कूल खोला जाएगा, जिसमें गरीब से गरीब बच्चे, मजदूर का बच्चे, किसान का बच्चे अच्छा शिक्षा लेंगे। क्योंकि हम भी एक गरीब किसान का बच्चे हैं, जानते हैं कि शिक्षा का क्या महत्व होता है।
अखिल राष्ट्रीय जनतंत्र पार्टी की बात करें, आपने जिस तरीके से बताया कि हिंदुत्व को लेकर के लोगों के बीच जाएंगे, वोट मांगेंगे विकास के नाम पर, हिंदुत्व के नाम पर। हिंदुत्व की बात हम सीधे करें, हमारा देश धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है, ठीक है, लेकिन इसमें सब लोग हैं, हिंदुत्व है। एक चीज सवाल आजकल सबके लो-, सब लोगों के बीच में उठा हुआ है बख्तियारपुर को लेकर के, और आपकी पार्टी भी बार-बार बख्तियारपुर के नाम को बदलने की बात करती है और आप आंदोलन करने की बात करते हैं, क्या आप उसको बदल के ही मानेंगे?
जी जी, देखिए, बिहार का दुर्भाग्य है, देश का दुर्भाग्य है कि जो यहाँ पे आक्रांता था, बाबर, औरंगजेब, बख्तियार खिलजी, अकबर, उसको यहाँ पर जो आज़ादी के बाद जो पहला यहाँ का शिक्षा मंत्री बने, जो मुस्लिम समाज थे, उन्होंने पूरा हमारा इतिहास ही बदल डाले। जो इतिहास में वीर कुंवर सिंह को होना चाहिए था, जो इतिहास में शिवाजी महाराज को होना चाहिए था, जो इतिहास में गुरु गोविंद सिंह जी का बखान होना चाहिए था, लेकिन दुर्भाग्य जो कांग्रेस की सरकार आई, आज़ादी के बाद उन्होंने ये जो देश के आक्रांता था, देश पे जो अत्याचारी था, देश पे जो आक्रमण करने वाला था, जो हिंदू माँ बहन बेटियों को आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मुग़ल साम्राज्य में क्या होता था। जो भी हिंदू हमारी बच्चियाँ शादी होकर आती थी, उसको डोला का सिस्टम था कि जो मुग़ल है उनके घर पे जाना, वैसे का हम गुणगान करने चले हैं। और वैसे का इतिहास हमें रोज़ दिल पे कचोटता है कि बख्तियारपुर जगह है, बिहार शरीफ जगह है, औरंगाबाद जगह है, ऐसे जहानाबाद जगह है, ऐसे कई जगह है जिसको बदलने की आवश्यकता है। और हमारे अब देखिए सम्राट अशोक, जो कि वर्ल्ड में, संसार में सबसे बड़ा साम्राज्य खड़ा किए थे लोकतांत्रिक तरीके से, किसी पे कब्जा करके हथियार के बल पे नहीं, किसी पे अत्याचार करके नहीं किए थे। वो वैसा शख्स के नाम से यहाँ बहुत कम लोगों, बहुत कम जगह का नाम है। गुरु गोविंद सिंह जगह हुए, वीर कुंवर सिंह हुए, वीर शिवाजी के हुए। तो हमारे पास इतने महान पुरुष हैं, महान योद्धा थे, हिंदू साम्राज्य थे, उनका नाम नहीं रखकर कभी कहीं बख्तियारपुर है तो कहीं औरंगाबाद है। तो इसीलिए हमारा है कि जिसने हमारे ज्ञान का केंद्र, <coughs> शिक्षा का केंद्र, जो पूरे विश्व का शिक्षा का केंद्र नालंदा को तहस नहस किया, जलाया, उसके नाम से बख्तियारपुर है। इसीलिए हमारा सरकार से मांग है कि आप सम्राट अशोक के नाम पर बख्तियारपुर स्टेशन का नाम या बख्तियारपुर जगह का नाम डालिए।
इसको इसको थोड़ा छोड़ते हैं, हम राजनीति में वापस फिर से एक बार आते हैं, क्योंकि विधानसभा चुनाव है तो राजनीति पे ज़्यादा बात करना अच्छी बात है। एक सवाल उठ रहा है आजकल, पप्पू यादव खुद के खुद को एक बार के सक्रिय हो चुके हैं, क्योंकि उनकी तबीयत खराब थी और तबीयत खराब होने के बाद वो दिल्ली में थे, वापस वो आए हुए हैं और बिहार में दिख रहे हैं। कोरोना वायरस को लेकर के पूरे जिस तरीके से देश के साथ साथ विदेशों में भी दहशत है, वो एक बार फिर से जिस तरीके से बाढ़ में पटना की सड़कों पर थे, एक बार फिर से वो सड़क पर उतरे हुए हैं और लोगों के बीच सेवा कर रहे हैं। और अब उनका कहना है कि वो अपनी पार्टी के सौ उम्मीदवारों को उतारेंगे। क्या आपको लगता है?
देखिए, पप्पू यादव जी वो जवान आदमी हैं, सेवा भी करते हैं। देखिए, हमारा उनसे एक ही चीज़ के लिए मतभेद है कि आप जो स्थानीय मुस्लिम है, जो बिहार का मुस्लिम है, उसका हमारा विरोध नहीं है, क्योंकि वो भी कभी ना कभी हिंदू थे, उनके ऊपर भी आक्रमण हुआ, वो मजबूरी में तलवार के डर से उन्होंने धर्म परिवर्तन किया। लेकिन हमारा जो विरोध है, जो घुसपैठिए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो भी सेकुलरिज्म के झांसे में, वो भी लालू यादव और नीतीश कुमार ऐसा बनने में, वो भी जो घुसपैठिए हैं उनका तरफदारी करने लगते हैं। इसीलिए हमारा कभी-कभी उनके नीयत पे सवाल होता है, नहीं तो आगे आना चाहिए।
लेकिन वो लालू यादव का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि वो बोल रहे हैं कि लालू लालू यादव जो थे वो जाति की राजनीति करते हैं, इसलिए उन, उन्होंने उनका साथ छोड़ दिया, क्योंकि वो लालू को प्रिय नेता मानते हैं अपना, लेकिन उन्होंने बोला कि लालू यादव सिर्फ जाति की राजनीति करते हैं, इसलिए उनको छोड़ दिया।
तो ये इनका भी तो वही है ना, मेरा बोलना, पप्पू यादव जी से भी है, मैं अनुरोध करता हूं आप लोग के माध्यम से कि जो घुसपैठिए हैं और जो उनका जिला है पूर्णिया, कटिहार, उधर का जितने भी सीमांचल जिला है, वहाँ आज देखिए जो घुसपैठियों की आबादी दिनों दिन बढ़ रहा है। पप्पू यादव जी को अभी लग रहा होगा कि अभी हमारा वो वोटर है, लेकिन उनको सबक लेना चाहिए कि ये किसी का वोटर नहीं होंगे। जब इनकी जनसंख्या बढ़ जाएगा तो हम हिंदुओं पे आघात होगा, हमारे हिंदू माँ बहनों पे आघात होगा, हमारे हिंदू लोगों पे आघात होगा। इसलिए पप्पू यादव जी से निवेदन करना चाहता हूँ, विकास का मुद्दा और हिंदुत्व मतलब क्या है? हिंदुत्व ये कोई है कि किसी को भगाने की बात हो रहा है। हिंदुत्व है कि जो हिंदू समाज है, जो 85 परसेंट अस्सी परसेंट हिंदू समाज है, उनका भी अनदेखी ना किया जाए। अगर मस्जिदों के मौलाना को आप पगार देते हैं तो हिंदू मंदिरों के भी पुजारी को आप पगार दीजिए। अगर आप मदरसे को अनुदान देते हैं, जो मदरसे जो मदरसे देश विरोधी गतिविधि करते हैं, बच्चों में देश को भर, देश के खिलाफ भड़काने का काम करते हैं, जो जिसमें हिंदुओं को काफिर पढ़ाया जाता है, वैसे मदरसे को सरकार अनुदान बंद करे। और मैं सरकार से मांग करता हूं, या हम लोग सरकार में आएंगे तो 24 घंटा के अंदर एक शिक्षा प्रणाली लागू करेंगे। सभी बच्चे, चाहे हिंदू का हो मुस्लिम का हो, एक शिक्षा प्रणाली के अंतर्गत लाने का काम करेंगे।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। राजनीति है और राजनीति में जब राजनीतिक गलियारों में आप गुजरेंगे तो उलट फेर की स्थिति दिखती है, क्योंकि यहाँ पे राजनीति के अपने मायने होते हैं, हर लोगों का अपना विचार होता है। उसी तरीके से जनतंत्र पार्टी जो है इनका भी अपना विचार है और ये हिंदुत्व के साथ साथ सबसे ज़्यादा जो है वो विकास के मुद्दे पे काम करेंगे, शिक्षा के लिए काम करेंगे, लोगों की जो गरीबी है उस पर काम करेंगे और समानता के लिए काम करेंगे। इनका ये विचार है और विधानसभा में ये भी बड़े स्तर से आएंगे। लेकिन जिस तरीके से महागठबंधन में दरार दिख रही है, महागठबंधन की जो स्थिति है जिसमें लोगों जो कई जो पार्टियां हैं उनका अपना एक स्थिर रास्ता नहीं दिख रहा है, जिसके जिसके चलते ये फेरबदल हो रहा है। इसके लिए उनके ऊपर इनका आघात था कि उन्होंने, उनका कहना था कि जो हो एक हो, काम हो, अच्छे से काम हो। लेकिन इन सब के बीच NEWSONE11 आपसे एक बार अपील करता है, क्योंकि जिस तरीके से देश में कोरोना वायरस को लेकर के दहशत फैला हुआ है, इससे आपको बचने की जरूरत है। आप सुरक्षित रहें, किसी भी तरीके की बेकार की बातों में ना पड़ें, अपनी सुरक्षा का आप खुद ख्याल रखें। फिलहाल इतना ही, बने रहे NEWSONE11 के साथ। नमस्कार।
बिहार और झारखंड की तमाम खबरों के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।